Bihar Live7, खबर की तह तक।
नमस्कार, मेरा नाम बिक्रमदित्य और आप देख रहे हैं Bihar Live7। अभी हम Darjeeling में मौजूद हैं और Darjeeling की चाय काफ़ी खूबसूरत चाय, टेस्टी चाय और Darjeeling की चाय फेमस है। हम अभी आपको Darjeeling की चाय की बागवान दिखाते हैं कि किस तरीके से Darjeeling में चाय उपजाई जाती है। यह पत्ती जो आप देख पा रहे हैं यह चाय की पत्ती है और यहाँ से कटने के बाद जो है यह चाय बनती है। आपको हम यह बागवान की तस्वीर दिखाते हैं कि आखिर चाय की जो बागवान है वो किस तरीके से यहाँ हो रही है, कैसे यहाँ एकड़ के एकड़ चाय जो है वो उगाया जाता है। और यही पत्ती जो है वो चाय आपको Darjeeling की चाय जो कि लाल चाय के लिए फेमस है, खूबसूरत है और टेस्टी चाय होता है, वो चाय की बागवान हम आपको दिखा रहे हैं।
चाय दुनिया भर के लोगों की पहली पसंद है, चाहे सुबह की बात हो, शाम की बात हो या फिर किसी भी वक्त की बात हो। चाय हर कोई सेवन दिन भर में कई बार करते हैं। अलग-अलग चाय की टेस्ट और अलग-अलग कंपनियों की स्वाद और अलग-अलग जगहों की चाय देश भर में, विदेश भर में पिया जाता है। लेकिन Darjeeling की चाय काफ़ी फेमस चाय है जो कि पश्चिम बंगाल के Darjeeling ज़िले से प्राप्त होता है। यह जो तस्वीर आप देख पा रहे हैं यह तस्वीर Darjeeling ज़िले की Darjeeling की चाय की बागवान की है। आप देख सकते हैं तस्वीरों में कि साफ जहां तक आपकी नज़रें जाएंगी वहां तक चाय की पत्तियां दिखाई देगी। Darjeeling में एकड़ के एकड़ किसान चाय का उत्पादन करते हैं और फिर यही चाय बाजार में Darjeeling की चाय बनकर आती है जिसे दुनिया भर के लोग पसंद करते हैं। Darjeeling की चाय की टेस्ट दुनिया भर के लोगों को पसंद है और Darjeeling की चाय दुनिया भर में फेमस है। तो आप तस्वीरों में साफ देख सकते हैं कि Darjeeling की चाय की बागवान कैसे लगाई गई है और यहाँ से Darjeeling की चाय की पत्तियाँ की खूबसूरत हरियाली अभी आप देख रहे हैं। और यही हरियाली वाली पत्ती जो है एक समय के बाद यह चाय बनकर बाहर आती है, मार्केट में आती है, जिसे लोग पीते हैं।